हेलो नमस्ते, मैं नेरीन और ये मेरे cocopeat का पार्ट टू वीडियो है। पार्ट वन वीडियो मैंने आपको दिखाया था कि ख़रीदने के बाद से मैंने इन्हें कैसे गीला करके रखा था। उसके बाद इन्हें एक्चुअली धूप में सूखने देना होता है। धूप नहीं भी है तो कुछ दिन और सूखने देना होता है। कुछ घंटों में अगर धूप में है तो ईज़िली सूख जाएगा, नहीं तो फिर थोड़े घंटे और लग सकते हैं। मेरे केस में तो बारिश कई दिन तक हुई थी तो थोड़े ज़्यादा दिन लग गए और उसके बाद मैं गायब ही थी। लेकिन फिर भी देखिए ये आपके सामने रिज़ल्ट, महीने भर में कुछ बदल तो जाता नहीं है ना। फिर <laughs> खैर तो ये जो cocopeat है सूखने के बाद ये ऐसे नज़र आते हैं। cocopeat जो है इनके फ़ायदे एक्चुअली कई सारे हैं, लेकिन फिर भी आपको इन्हें यूज़ करना चाहिए या नहीं ये आप खुद डिसाइड कर सकते हो। ये आपको वीडियो के एंड तक पता चल जाएगा अगर आपने कभी यूज़ नहीं किया है तो। खैर इनकी कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन जैसे कि ये काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है, इसके अलावा ये हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक हैं, बायोडिग्रेडेबल है, आराम से पाँच साल तक ये ईज़िली चलेंगे, उसके बाद भी फेंकने की ज़रूरत नहीं है इन्हें। और जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में बताया, ये जो कोकोनट का छिलका होता है उससे बनाया जाता है, उसको डिकम्पोज़ करने के बाद से कुछ महीने का टाइम लगता है। और ये देखिए गीला करने के बाद ये ऐसा डार्क ब्राउन सा नज़र आता है और इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा पानी है। इसकी मॉइस्चर रिटेंशन की जो कैपेसिटी है ना पानी होल्ड करने की, ये काफ़ी ज़्यादा है। अपने वज़न से भी 800 परसेंट ज़्यादा पानी होल्ड करता है। और ये मैंने तो ये बता रही थी कि इनके यूजेस क्या हैं। तो देखिए, एक तो सबसे पहला काम जो कि नर्सरी वाले या मोस्टली लोग इनिशियली कर रहे थे वो ये था कि सीड उगाने के लिए या कटिंग उगाने के लिए, क्योंकि ये पानी काफ़ी ज़्यादा होल्ड कर लेता है, तो इसी वजह से उनमें कटिंग्स या फिर सीड उगाना बहुत ज़्यादा ईजी होता है। लेकिन मिट्टी में आप मिला के यूज़ करो तो मिट्टी का टेक्सचर अच्छा हो जाता है, मिट्टी की जो आ, हवा जो है ना उसमें से आना जाना हवा का जो है वो बहुत ईज़िली फ़्लो हो जाता है, तो रूट्स को बहुत अच्छे से एयर मिलती है। इसके अलावा ड्रेनेज सिस्टम प्लांट का बहुत सही हो जाता है, मतलब इसने जितना पानी अब्जॉर्ब कर लिया ठीक है, उसके बाद बाकी सारा ईज़िली ड्रेन होके निकल जाता है, तो बहुत अननेसेसरी पानी नहीं रहता, क्योंकि इसका स्पंजी सा नेचर है तो काफ़ी होल्ड कर लेता है अपने अंदर ये पानी को। और ये हल्का तो है ही काफ़ी ज़्यादा, तो हल्का होने से मिट्टी की अगर तुलना में देखा जाए तो ये काफ़ी हल्का है, तो एक और इससे यही फ़ायदा हो जाता है इसका हल्का वज़न होने से कि आप इनको इधर से उधर इसके गमले में डाल के बहुत जल्दी कैरी कर सकते हो। पीएच जो है उसको थोड़ा न्यूट्रलाइज़ कर देता है, न्यूट्रिएंट्स भी न्यूट्रलाइज़ कर देता है अगर आपने ज़्यादा डाल दिया है तो, क्योंकि ज़्यादा न्यूट्रिएंट भी प्लांट्स के लिए अच्छे नहीं होते हैं। ओके <laughs> खैर मैं इनको लाई थी हैंगिंग बास्केट बनाने के लिए, तो देखिए और काफ़ी हल्का था ये, तभी तो कितना ईज़िली हिल रहा है ना।
अब बात करते हैं कि cocopeat हमें kharidna chahie या नहीं। देखिए, ये आपके सिचुएशन पे डिपेंड करता है और सिचुएशन के हिसाब से ही अगर आपको ज़रूरत है तो लेनी चाहिए या फिर नहीं लेनी चाहिए। तो फर्स्ट थिंग आती है लोकेशन। आप कैसी जगह पे रह रहे हो, वहाँ पे आपको मिट्टी ईज़िली अवेलेबल है या नहीं। अगर आपको मिट्टी आसानी से मिल जाती है तो एज सच बहुत नीड नहीं है कि आप cocopeat लें, लेकिन आपका घर ऐसी जगह पे है जहाँ जल्दी मिट्टी नहीं मिल सकती आपको, आप अपार्टमेंट में रह रहे हो या ऐसे कॉम्प्लेक्स में रह रहे हो जहाँ पे डायरेक्टली नॉर्मली मिट्टी नहीं मिल रही, या फिर ऐसी जगह पे रह रहे हो जहाँ आपके आपको मिट्टी भी ख़रीदनी पड़ रही है, तो cocopeat अच्छा ऑल्टरनेटिव हो सकता है मिट्टी की जगह पे। दूसरी बात आती है, लेकिन हाँ दूसरे फैक्टर्स हो सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए आप किस तरह का प्लांट लगा रहे हो। सपोज़ आप सब्जी लगाते हैं या फल लगा रहे हैं या फूल लगा रहे हैं, तो उनको आप आउटडोर सेटिंग में रखते हो तो उनको धूप काफ़ी उनके ऊपर लगती है, तो भाई जल्दी इवॉपरेशन होता है पानी का, तो पानी जल्दी ख़त्म ना हो पौधे का, तो उस केस में आप मिट्टी में अगर cocopeat मिला देते हैं तो पानी का जो पानी का सॉरी मिट्टी का पानी होल्ड करने की कैपेसिटी वो बढ़ जाती है, तो आपको जल्दी जल्दी पानी नहीं देना पड़ता, तो आपका पौधा जो है वो जल्दी सूखेगा नहीं। और ऐसे प्लांट्स को तो पानी भी बहुत ज़्यादा चाहिए होता है। फिर बात आती है अगर इंडोर प्लांट्स ही हैं, ठीक है, अभी तक तो आउटडोर प्लांट्स की बात थी, अगर इंडोर प्लांट्स हैं तो उस केस में आपको चाहिए या नहीं, तो वो डिपेंड कर रहा है आपके प्लांटर के साइज़ पे। मान लीजिए आपका गमला बड़ा है तो बड़ा गमला आप इधर से उधर जल्दी शिफ्ट नहीं कर सकते हो, है ना, तो उस केस में भी आप अगर मिट्टी के अंदर cocopeat मिला लेते हो तो फिर आपका गमला शिफ्ट करना आसान होगा, क्योंकि गमला काफ़ी हल्का हो जाएगा। तो एक ये भी फ़ायदा है cocopeat use करने से। फिर आती है बात वाटरिंग हैबिट आपकी कैसी है। अगर आप पौधे को बहुत ज़्यादा पानी देते हो या कम पानी देते हो उसके ऊपर भी रहता है। अगर आपको मान लीजिए बहुत ज़्यादा पानी डालने की ऑलरेडी आदत है, उसके चलते आपके पौधे सूखे जा सड़ जाते हैं, तो उस केस में I suggest he cocopeat ना ही यूज़ करें, क्योंकि फिर वो तो पानी और ज़्यादा टाइम तक रखेगा तो पौधा और जल्दी सड़ सकता है। फिर वहीं पे बात आती है अंडर वाटरिंग की। अगर आप कम पानी डालते हैं, भूल जाते हैं डालना ही एकदम से, तो उस केस में आप यूज़ करिए, क्योंकि उसमें तो एक बार भी आप डाल दोगे तो काफ़ी दिन तक चल जाता है, तो आपका पौधा सर्वाइव कर जाएगा अच्छे से। फिर बात आती है कि अगर आप हैंगिंग बास्केट्स बना रहे हो या वर्टिकल गार्डन लगा रहे हो, दीवार के ऊपर आप प्लांट्स हैंग करने वाले हो या लटकाने वाले हो, तो भाई ग्रेविटी का असर तो होगा ही उनके ऊपर, गुरुत्वाकर्षण बल का, तो भाई खिंचाव पड़ेगा, भारी पड़ेगा। अगर आप कहीं हैंग कर रहे हो तो कील निकल सकती है, रस्सी टूट सकती है, तो गमला हल्का रहेगा तो ही हमारे लिए प्रेफरेबल होगा, तो फिर वहाँ cocopeat आ जाएगा काम में, है ना। फिर एक और बात है कि अगर आपका जो प्लांट है, ठीक, आपने उनको लगा रखा है, फिर कुछ दिन के लिए सपोज़ आप घर पे नहीं रहते हो, आपको कहीं जाना ही पड़ रहा है, तो उस केस में पौधे सूख सकते हैं ना। लेकिन वही अगर मिट्टी में आपने cocopeat मिला रखा है ठीक ठाक क्वांटिटी में, तो आप हफ्ते भर भी पानी नहीं देंगे, यानी आप हफ्ते भर गायब हैं, आपका काम ही ऐसा है कि आपको जाना पड़ता है घर छोड़ छोड़ के, तो उस केस में आपके लिए cocopeat काफ़ी हैंडी हो जाएगा।
तो ये सारे मुझे लगे कि कहाँ आप cocopeat use कर सकते हो क्या नहीं। लेकिन दूसरी बात यही है कि देखिए, एक होता है ज़रूरत की बात है, एक है क्यूरियोसिटी की बात है। तो ये तो ज़रूरतों पे था, अगर आपको क्यूरियोसिटी ही बहुत ज़्यादा है कि एक बार यूज़ करके देख ही लें तो फिर करके देख ही लीजिए।